north korea के डिक्टेटर के बारे में किसको नहीं पता। सभी जानते हैं कि ये बहुत ही क्रूअल और रूथलेस डिक्टेटर है। ये इतना ज्यादा खतरनाक है कि सिर्फ इसके देश के लोग नहीं बल्कि वर्ल्ड के बड़े बड़े सुपर कंट्रीज भी इसके नाम से डरते हैं। ये इतना रूथलेस है कि अगर इसकी असेंबली में सिर्फ कोई हंस दे तो उसको भी ये उम्र कैद की सजा दे देता है। और जब ऐसे जालिम डिक्टेटर के भाई का मर्डर हो जाए और वो भी दो यूट्यूबर्स की वजह से, तो आप लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि उन दो यूट्यूबर्स के साथ इसने आखिर क्या किया। 15 फरवरी 2017 मलेशियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे ये बहुत ही नॉर्मल डे था। फ्लाइट आ रही थी, फ्लाइट जा रही थी, लेकिन उसी दिन वहां के एयरपोर्ट पे दो लड़कियां प्रैंक video शूट कर रही थी। उनके हाथ में कुछ क्रीम था, तो वो रैंडमली किसी भी लोगों के पास जाती थी और उनके चेहरे पर क्रीम लगा के वहां से भाग जाती थी और थोड़ी देर बाद वहां पे वापस आके उनसे माफी मांगती थी और उन्हें गिफ्ट हैम्पर देती थी ताकि उन्हें बुरा ना लगे। और उसी दिन मलेशियन एयरपोर्ट से kim jong nam बाहर निकल रहा था, जो कि नॉर्थ कोरियन डिक्टेटर का भाई था। तो इन दो लड़कियों ने उसे अपना अगला टारगेट बनाया और चुपचाप उसके पास जाके उसके मुंह पे वो क्रीम लगा के वहां से भाग गई। भाग जाने के थोड़ी देर बाद जब लड़कियों ने घूम के देखा तो kim jong nam जमीन पे पड़ा हुआ था और बिल्कुल भी हिल नहीं रहा था। फौरन वहां पे एयरपोर्ट सिक्योरिटीज आई और उसे एम्बुलेंस में हॉस्पिटल ले गई। अब ये दो लड़कियां पूरी तरह से परेशान थी कि आखिर इसके साथ हुआ क्या, क्योंकि यही प्रैंक उन्होंने कई सारे दूसरे लोगों के साथ भी किया था, किसी को कुछ नहीं हुआ। तो फिर क्या रीजन था कि kim jong nam जमीन पे पड़ गया और बिल्कुल हिल ही नहीं रहा था। वो दोनों यूट्यूबर्स ये बात को सोच के परेशान हो ही रही थी कि एक घंटे में खबर आई कि kim jong nam अब मर चुका है। और जैसे ही ये news बाहर आई, पूरे malaysia में हड़कंप मच गया कि अब north korea का डिक्टेटर पता नहीं इसके बदले में क्या स्टेप लेगा। उन दोनों यूट्यूबर्स को फौरन अरेस्ट कर लिया गया और यहाँ से इंक्वायरी शुरू हुई। पूरे एक हफ्ते तक इंक्वायरी करने के बाद पुलिस फाइनली इस डिसीजन पे पहुंची कि वाकई में ये दो लड़कियों को उसके मर्डर के बारे में कुछ भी नहीं पता था। उन दोनों लड़कियों ने यह बताया कि एयरपोर्ट पे एक आदमी था जिसने इन दो लड़कियों को अप्रोच किया, उनसे कहा कि वो उनका बहुत बड़ा फैन है और उन्हें इस तरह का प्रैंक video शूट करने का आइडिया दिया और वो क्रीम भी उसी आदमी ने दिया था और साथ में कुछ पैसे देने की भी बात हुई थी। अब क्योंकि इसमें पैसा इन्वॉल्व था तो वो दो लड़कियां भी हाँ कर दी थी, लेकिन मर्डर के बाद ना ही वो आदमी दिखा और ना ही उन दो लड़कियों को किसी भी तरह का पैसा मिला था। तो पुलिस ने फर्दर इन्वेस्टिगेशन की और फाइनली मार्च के महीने में उन्होंने इस आदमी को ढूंढ के निकाला।
इसका नाम था जैक, और इन्वेस्टिगेशन में जैक ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि उसी ने क्रीम दिया था kim jong nam के मुंह पे लगाने के लिए। और इन्वेस्टिगेशन में फाइनली जैक ने कुछ ऐसी बात रिवील की जिसको सुनने के बाद पुलिस वालों के पूरे होश उड़ गए। उसने ये बताया कि kim jong nam को मारने का प्लान और किसी ने नहीं बल्कि उसके सगे भाई कोरियन डिक्टेटर ने ही बनाया था। लेकिन अब सवाल आता है कि kim jong un अपने ही भाई को क्यों मरवाना चाहता था? इसका रीजन था कि kim jong nam जो है वो अपने भाई की गवर्नमेंट के खिलाफ, north korea के लोगों के कंडीशन के खिलाफ कई सारे बयान देता था। north korea में बहुत सारा इनह्यूमैनिटी की पॉलिसी चलती थी, जैसे कि वहां के डिक्टेटर की फोटो की पूजा करना, किसी भी रिलीजन को ना मानना, एटसेट्रा एटसेट्रा। kim jong nam इस तरह के पॉलिसीज के बिल्कुल खिलाफ था और आए दिन प्रेस में लोगों को इसके बारे में अवेयर किए जा रहा था। अब ये बात नॉर्थ कोरियन के डिक्टेटर को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और इसी ने पूरा का पूरा प्लान किया था अपने ही भाई को मरवाने का। और जब फाइनली ये बात कंक्लूड हो गई, उन दोनों यूट्यूबर्स को वहां से रिहा कर दिया गया। रिहा होने के कम से कम 6 महीने के बाद उन दो यूट्यूबर्स के घर पे कुछ डॉलर्स और कुछ गिफ्ट हैम्पर्स मिले। अब तक किसी को भी ये बात का पूरा कंक्लूजन नहीं है कि वो डॉलर्स और हैम्पर्स किसने भिजवाए थे, लेकिन बहुत सारे लोग यही मानते हैं कि वो नॉर्थ कोरियन गवर्नमेंट से ही आए थे। उस डॉलर्स और उस हैम्पर के साथ एक नोट भी था जिसमें लिखा था कि तुमने अपना काम बहुत अच्छे से निभाया। उन दो यूट्यूबर्स ने ये कभी नहीं सोचा था कि वो एयरपोर्ट वाला प्रैंक उनकी जिंदगी का सबसे आखिरी प्रैंक बन के रह जाए।